Hello guys, welcome back to my another vlogs. आज हम करेंगे boating udaipur की फेमस झील pichola Lake में, और इसके साथ मैं आपको कराऊंगा Jag mandir और udaipur की लग्जरी 5 स्टार होटल का आउटर व्यू। बोट राइड का ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है और इसके लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। दूध तलाई के पास एक boating पॉइंट बना हुआ है, जहाँ से मैंने 180 में एक टिकट ली जो हमें 15 से 20 मिनट की राइड करवाएंगे। ये राइड मुझे हमेशा याद रहेगी क्योंकि इससे अमेजिंग व्यू मुझे शायद और कहीं देखने को नहीं मिलेगा। वैसे हाँ, कभी वेनिस गया तो शायद इससे अमेजिंग व्यू। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि udaipur को वेनिस ऑफ द ईस्ट भी कहा जाता है। और आप जो सामने महल देख रहे हैं ये है city palace. इसमें दो होटल है। पहली है शिव निवास होटल जो आगे से राउंड में है और इंडिया का फ्लैग नज़र आ रहा है, जो है शिव निवास। इसी में मेवाड़ के प्रिंस लक्ष्यराज सिंह जी रहते हैं। और इसी के पास दूसरी होटल फतेह प्रकाश पैलेस है, जहां से देखने में बहुत ही खूबसूरत नज़ारा लग रहा है। इससे अच्छा boating एक्सपीरियंस कहीं और नहीं मिल सकता। और गाइस, बहुत से टूरिस्ट udaipur आने के बाद कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम boating कहाँ करें, Fateh Sagar Lake में या pichola Lake में। मेरा सजेशन यही है कि आप pichola Lake में boating करें, क्योंकि भाई यहाँ से जो आपको व्यू मिलेगा ना वह बहुत ही अल्टीमेट मिलेगा। और pichola Lake की boating एक्सपीरियंस बहुत ही अमेजिंग रहेगी। वैसे मैंने एक बात नोटिस की कि शायद pichola Lake में स्पीड बोट नहीं है, यहाँ पर नॉर्मल बोट ही है। लेकिन आपको स्पीड बोट का एक्सपीरियंस करना है तो आप Fateh Sagar Lake में आप boating कर सकते हैं। और अगर आपको दोनों ही लेक के मज़े लेने हैं तो आप Fateh Sagar और pichola Lake में boating कर सकते हैं। अगर आपको एक ही बोट राइड करनी है तो मेरा सजेशन यही है कि आप pichola Lake में boating करें, यहाँ अल्टीमेट व्यू आपको मिलेगा। और boating करते समय लाइफ जैकेट ज़रूर पहनें। और गाइस, एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि pichola Lake का boating का बेस्ट Timing है ना, वो है सनसेट के टाइम या सनसेट से थोड़ा पहले। city palace और Jag mandir की लाइटिंग हो जाती है और ये व्यू बहुत ही अल्टीमेट रहता है। मैं कुछ इस टाइम पर बैठा जब सनसेट होने ही वाला था और तब city palace की लाइटिंग नहीं हुई थी। जब आप वापस घूमकर आ जाते हैं Jag mandir से होते हुए उस उस टाइम लाइटिंग हो जाती है और वो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था। और इससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब लाइटिंग वाला व्यू है ना भाई, ये व्यू आपको विंटर में ही मिल सकता है, क्योंकि विंटर में सनसेट बहुत ही जल्दी हो जाता है गर्मियों के मुकाबले। और boating पॉइंट वाले समय, और boating पॉइंट वाले कहते हैं कि 7 बजे के बाद boating नहीं होती है, लेकिन मैंने अमराई घाट से 9 बजे boating करते हुए लोगों को देखा है।
इसलिए मैं कंफर्म नहीं हूँ। शायद वो Jag mandir से city palace के लिए पर्सनल बोट हो। और गाइस अमराई घाट और udaipur के टूरिस्ट प्लेस के आपको मेरे ब्लॉग एंड स्क्रीन में प्ले लिस्ट से मिल जाएंगे। मैंने udaipur को बहुत ही अच्छे से कवर किया है। ये सामने जो होटल देख रहे हैं ये है udaipur की मोस्ट लग्जरियस होटल। ये ओबेरॉय होटल 5 स्टार होटल है। ये होटल बहुत ही खूबसूरत बनी हुई है। ये देखिए भाई Jag mandir pichola Lake का आइलैंड, और इसे लेक गार्डन पैलेस भी कहा जाता है। Jag mandir को मेवाड़ के 3 राजाओं के शासनकाल में बनकर तैयार हुआ था। महल का निर्माण 1551 में महाराणा अमर सिंह द्वारा शुरू किया गया था, जिसे महाराणा करण सिंह के द्वारा जारी रखा गया और अंत में महाराणा जगत सिंह प्रथम द्वारा 1628 से 1652 में पूरा किया गया और इन्हीं के सम्मान में इसका नाम जगत मंदिर रखा गया। और शाही परिवार इस महल का उपयोग गर्मियों में रिसोर्ट और पार्टियों के आयोजन के लिए महल का उपयोग किया करते थे। अगर आपको Jag mandir घूमना है तो इसके लिए पहले city palace जाना होगा, क्योंकि Jag mandir का टिकट city palace से ही मिलता है और इसका टिकट Price इसके Timing पर डिपेंड करता है। अगर आप 2 बजे से पहले जाएंगे तो 500 टिकट Price होगा और 2 बजे के बाद 800 टिकट Price होगा। और इस टिकट में boating भी कर सकेंगे और Jag mandir भी घूम लेंगे। और इस टाइम Jag mandir बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। लाइटिंग होने के बाद pichola Lake का व्यू अल्टीमेट ही आता है। और गाइस आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, जिससे मेरे और ऐसे vlog देख सकें। और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।